नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। बिहार के सत्ताधारी गठबंधन में शामिल राष्ट्रीय जनता दल के पूर्व एमएलसी अनवर अली के बेटे और पार्षद अफसर अली को पीरबहोर थाने की पुलिस ने शुक्रवार की देर शाम हिरासत में ले लिया। बीते गुरुवार की रात पटना मार्केट के पास सड़क किनारे कुछ संदिग्ध युवकों को पुलिस ने हिरासत में लिया था, जिसके बाद स्थानीय युवकों ने पुलिस की पिटाई कर दी थी। बताया जा रहा है, हिरासत में लिए गए लड़कों को न सिर्फ छुड़ा लिया गया था, बल्कि तीन पुलिसकर्मियों की भी पिटाई कर दी गई थी। इसी मामले में शुक्रवार को पुलिस ने एक दुकानदार को पूछताछ के लिए बुलाया था, जिसे छुड़ाने के लिए अफसर अली थाने पहुंचा था। इस दौरान अफसर अली ने पुलिस पर तुरंत दुकानदार को छोड़ने के लिए दबाव बनाया, गाली गलौज की और DSP से भी बदसलूकी की। जरा देखिए ये वीडियो।
देते ना सौ में साठ परसेंट लड़का मामले में बर्बाद हो गया स्मैक पी पी के कोई एक्शन नहीं हो रहा है। रात दिन खुलेआम स्मैक बिक रहा है, शराब बिक रहा है दुरुस्ती गली में कोई ही नहीं हो रहा है। रात दिन काम।
जैसा कि आपने देखा, इस पूरे मामले में पीरबहोर थाना अध्यक्ष सबीउल हक ने बताया कि एक वीडियो वायरल हुआ था। पिछले दस दिन से पुलिस उस पर काम कर रही थी। वीडियो में ये था कि शख्स फायरिंग कर रहा था, उसके बारे में ये भी खबर आ रही थी कि वो पिस्टल लेकर घूमता फिरता है। इस पर टीम लगातार काम कर रही थी। इसी मामले में गुरुवार की रात पटना मार्केट के मीना बाजार में टीम पकड़ने गई थी। छत पर जाने के बाद वहां दिखा पाँच छह लोग भूंजा खा रहे थे। हालांकि वहां से कुछ बरामद नहीं हुआ था। इस दौरान जब पुलिस की टीम लौट रही थी तो बाहर चार युवक बैठे थे, वो पुलिस को देखते ही भागने लगे। पुलिस ने खदेड़ कर दो युवकों को पकड़ लिया। उनको लेकर पुलिस थाना आ रही थी। इसके बाद सिया मस्जिद गली के पास कुछ लोगों ने हुजूम बनाकर पुलिस पर हमला कर दिया और पकड़े गए युवकों को छुड़ा लिया। इस दौरान एक सिपाही बुरी तरह पीटा गया। इसी तमाम खबरें जानने के लिए आप जुड़े रहिए InKhabar के साथ।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।